Hello guys, welcome back to my channel. So guys, today our topic is parts of speech. जो हमने कल पड़ा था कि parts of speech क्या होते हैं और किस कौन-कौन से parts of speech हैं जो important हैं जिनकी help से हम जो है अपनी language को बोल सकते हैं properly. तो आज जो parts of speech हैं उसके अंदर कल मैंने आपको बदाय था कि nine parts of speech हैं आज हम उसका first discuss करेंगे that is the noun. noun. Noun is also one of the important parts of speech. तो first of all we should know what is the meaning of noun and what are the different kinds of noun. Noun one by one we will discuss about the different types of the noun. तो firstly noun क्या होता है इसके बारे में पता होना चाहिए. तो noun हम short में simple में लिखेंगे noun is a noun is a naming word. noun आपका क्या है? एक naming word है. naming मतलब किसी चीज को हम कोई नाम देते हैं that is the noun. तो जहां आप ऐसे भी बोल सकते हैं noun is a name of a person, place or thing. so that is known as noun. किसी चीज का किसी परसन का नाम हो, किसी जगा का नाम हो, किसी चीज का नाम हो, तो तो that is called as the noun. उसको हम noun कहते हैं. अग्जम्पल पर, example में हम लिख सकते हैं जैसे, राम किसी का नाम है, यनहीं भी बताया है कि किसी चीज का नेन, of a person का हो, place का हो. जैसे आप लिखते हो, Jammu Jammu is also a place, then आप किसी चीज का नाम लिख देते हैं, में बुक लिख देते हैं, चेर लिख देते हो, किसी भी चीज का नाम लिख देते हो, आप dog लिख रहे हो, dog is also an animal, किसी का नाम है, dog को हम commonly dog, उसके आगे टाइपस है, जिसको हम common noun में, proper noun में कैसे बुलाएंगे, आप Delhi is also the capital of India, and this is also the name of place, तो यह जो सारी चीजे हैं यह आपकी noun है, कुछ भी वर्ट्स हैं, जो आप किसी चीज को कोई नाम है, किसी चीज को आप कैसे भी बुलाते हैं, जैसे यह duster है, duster is also an noun, duster भी आपके नाउन है, pennies also an noun, marker, blackboard is also an noun, everything, everything, इसको भी हम किसी नाम से बुलाते हैं, इर्थगेटे कोई भी चीजी है, हर चीज का एक नाम है, तो उसको हम नाम है, उसको हम नाम कहते हैं, वो सब क्या है आपका नाम है, अब कोई भी चीज आप बोलते हैं, मुझे दे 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 देना, प्लीज गिब मी डस्टर तो गिब मी एक तो देना that is the verb हो गया तो गिब मी is the pronoun and duster is the noun तो देखो parts of speech यूज हुए न आप छोटी सी एक लाइन बोलने में भी तो आपके तीन parts of speech यूज हो गे तो that is also the parts of speech ये सबाब का noun के अंडर आता है अब हम इसके आगे बहुत सार इसकी भी types हैं जो हम discuss करेंगे one by one first of all आपको noun का पता चल गया noun एक naming word होता है name होता है किसी person का place का और thing का और ये आपकी उसकी examples है आप किसी वी चीज का नाम हो किसी वी person का नाम हो किसी वी जगे का नाम हो तो वो आपका noun के अंडर आता है ठीक है अब इसके आगे types कुन सी होंगी types of noun the first one is the proper second is the common noun third is the material noun fourth is the abstract noun फिर आपका concrete noun फिर आपका collective noun फिर आपका countable noun ये आपके उसकी के अंदर आती है ये different है फिर आपका uncountable noun ये आपके nouns की types है ये countable और uncountable ये आपके common के अंदर आ जाते हैं लेकिन मैं different करके बता रही हूं ताकि आप understand कर पाएं कि what are the countable nouns and what are the uncountable nouns ओके तो these are the types of the noun अब one by one हम इसको discuss करेंगे कि क्या proper noun होते है क्या common noun होते है क्या material होन और क्या बाकी वाले जो noun हों उनको भी one by one discuss करेंगे तो first of all I will discuss about the proper noun proper noun किसे कहते हैं तो मैं ये सब रफ कर रही हूं क्योंकि मैं पहले proper noun बढ़ाऊंगी आप देखो proper noun proper noun क्या होते है कि जब हम किसी चीज के भारे में properly उसका नाम लेते हैं जब हमें पता है कि वो एक particular चीज है when we are talking about a particular thing particular person or particular place तो that is noun as the proper noun ठीक है तो कर दो जब हम किसी पर्टिकुलर प्लेस के बारे में किसी पर्टिकुलर थिंग के बारे में पर्सन के बारे में बात कर रहे हो तो वो हमारा प्रॉपर नाउन कहलाता है ठीक है पर्टिकुलर मतलब जो हमें पता हो कि हम उस एक चीज के बारे में बात कर रहे है तो वो आपका क्या है? आपका proper noun हो जाएगा. ठीक है? तो अब इसके अंदर के example में आपको देती हूँ जैसे राम इजब वाए. Example होगी. राम एक लड़का है. ठीक है? राम इजब वाए. राम क्या है? एक लड़का है. तो राम एक लड़का है. अब राम क्या है? हम पे पता है जिस राम की बारे में हम बात कर रहे हैं. उस राम का हमें पता है ना तो हम उसी की तब ही तो कह रहे हैं कि वो लड़का है. ठीक है? तो यह जो राम आम ने लिखा, राम इजब वाए. हीर राम is a proper noun. क्यूंग? क्यू ठीक है वैसे तो ब्वाय जो आपका है that is the common noun लेकिन जब हम common पढ़ेंगे तो हम फिर बताएंगे अभी आप ब्वाय को छोड़ दीजिए यह आपका article हो जाता है इस आपका helping verb तो देख लेजिए आप यहां noun यूज हुए यहां noun यहां article तो आपके parts of speech फिर भी यूज हो रहे हैं ठीक है तो यह आपका राम जो है that is the proper noun क्यूंकि हम किसी एक के बारे में बात करें जैसे अब मैं लिखू देली इस दख कैपिटल ओफ इंडिया देली जो है वो capital किसकी है इंडिया की तो ऊसनी की बात कर रही हूं तो that is the proper एक ही है दिल्ली जिसकी आब बात कर रहे है तो that is also the proper noun ठीक है तो these are the two examples अब मैं एक और दे दूँगी example जो थिंक के बारे में होगी जैसे मैं बात कर रहे हूँ अच्छा अब ठीक की बात करेंगे जैसे यहाँ पर डस्टर पड़ा हो तो मैं कहीं और से बोलूँगी कि please give me that red duster मुझे वो वाला red duster दे दीजिए तो अब मैं इस particular red duster की बात कर रहे हूँ तो यह red duster एक ही है जिसकी बात मैं कर रहे हूँ जिसको बोलूँगी कि please give me that duster that red duster तो यह जो duster है यह एक ही है इसलिए इसी की बात कर रहे हूँ जाब मैं बोलूँगी please give me black marker हो सकता है वहाँ black marker हो blue भी हो बहुत सारे marker हो तो मैं बोलूँ प्लीज गिम मी ब्लैक मार्कर, तो दिस इस दा प्रॉपर, प्रॉपर ली मैं किसकी बात करें। प्रॉपर ली मुझे ब्लैक मार्कर ही चाहिए। डी-जिस-फिक मी सोड़िया चाफ सकता नर्टेक सोब्सक्राइब इस संतर्ध सबनो कि दें इस इन ऑचे में हो सकता उसा ब्लून हुआगे, कि प्राइज कर से किस था से पाटिकुलर परसन क्तिंग कोशिश करें हैं इस प्राेब याँ पistIs तरह से नितर्म,, common noun common noun common noun तो आपको बता होगा जब हम किसी common चीज की बात करते हैं that is the common noun अब common noun में हम क्या बढ़ेंगे जब हम किसी एक category की बात करें जब मैं बोलूँगी human beings तो मैं सभी human beings की बात करें हु किसी एक को पटिकुलर का नाम नहीं ले री किसी परसन का तो human beings is also under the common noun जब मैं बोलूँगी markers there are so many markers तो that is the common noun markers की बात करें हूँ किसी एक marker की बात कर नहीं पूरी category की बात करें हूँ बहुत सारे कलर्स की मारकर हो सकते हैं जब मैं बोलूंगी boys जय से मैं बोलूंगी please stand up all the boys of sixth class खड़ो जो सारे six class की boys तो there are so many boys maybe there are 70 boys 20 boys 5 boys 2 boys कोई भी number हो सकता है boys तो मैंने किसी particular person का या नही लिया किसी particular boy का नाम लोंगी please Aryan you stand up तो that is the particular boy तो that is the proper noun क्योंकि मैं आरेयन की बात कर रही हूँ लेकिन जब मैं बोल रही हूँ कि all the boys सभी boys खड़े हो जाओ तो that is the common मैं category की बात कर रही हूँ जब मैं बोलूँगी mothers take care of their children mothers जो है वो अपने बच्चों की help करती है उनकी care करती है तो यह उनकी care करना mothers में सभी mothers की बात कर रही हूँ जब मैं बोलूँगी his mother उसकी जो mother है वो उसकी care करती है that I am talking about a particular mother सिर्फ उसी की mother की बात कर रही हूँ तो उसकी जो mother है उसी की mother होगी किसी और की थोड़ना होगी तो वो गया है मैं उसी की mother की बात कर रही हूँ तो that is the proper noun लेकिन जब मैं बोल रही हूँ कि all the mothers सभी mothers की बात कर रही हूँ that is the common noun I hope you all understand what is the difference between the proper and the common noun जैसे मैं बात करूँगी animals एक्जेंपल के तोर्स पे animals animals के अंदर बहुत सारे animals आते है आपका camel आ सकता है horse आ सकता है cow आ सकती है buffalo आ सकती है deer, goat, everything बहुत सारे animals इसके अंदर आ जाएंगे ठीक है अगर फिर भी मैं इसके आगे भी differentiate कर दूँगी deer तो deer की भी बहुत सारे deer हो सकते है उसके अंदर ये भी आपका common noun के अंदर आता है तो ये क्या है आप इसको deer को ले लो आप आप deer आपका क्या होगा common noun ही होगा क्योंकि deer तो बहुत सारे गृप हो सकता है deer का कुछ भी हो सकता है तो ये क्या है deer जो है that is also the common noun लेकिन जब मैं बात करूँगी कि उस particular deer का जिसका कोई भी हो सकता है कोई हिंट बता दूँ कि हाँ वह वाला है उसका कल्रा लग गया जाँ उच है उसमें कोई एक डिफरेंट है वो सबसे तो मैं उस deer की बात करूँगी तो दैन वो प्रॉपर नावन आपका कि जब मैं deer बोल रही हूँ तो that is the common noun ठीक है गर्ल्स बोल रही हूँ जैसे girls are good in dance girls जो है वो dance में अच्छी है तो that is the girls क्या है एक्जेम्पल के तूर पे girls boys students mothers father mother father लिख लो mother father भी आपका क्या है sister brother pen pen मैंने आभी आपको बताया कि pen proper में भी आता लेकिन जब मैं particular pen की बात कर रही हूँगी कि black pen चाहिए मुझे जहां blue pen तो that is the proper noun लेकिन जब मैं इसकी commonly बात कर रही हूँ कि there are so many pens so that is the common noun फिर उसके वाद आपका chairs आ सकती है tables आ सकते है table आ सकते है क्योंकि table कोई भी comment table हो सकते है मैं किसी particular table की बात ही नहीं करूंगी तो वर common noun में आजाएगा अब यह सब क्या है आपके यह सब आपकी examples common noun trees हो सकते हैं जब मैंने किसी एक tree की बात ही नहीं की तो that is the common noun I hope you all understand the difference between the proper and the common noun so guys tomorrow we will discuss about the third one that is the collective noun material noun और बाकी जो रहती हैं इसकी types वो हम कल discuss करेंगे तो today we have discussed about noun what is noun उसकी examples and what are the different types of noun वो भी आपको पता चल गया और उसकी 2 types that is the proper and the common noun we have discussed about these both types proper and common noun so I hope you all understand the meaning of the noun and there are two types of the noun and what is the difference between the proper and the common noun so thank you guys for watching my video you